हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बढ़िया होंगे। तो आज इस video में हम बात करने वाले हैं notebook LM के बारे में। notebook LM Google का एक AI पावर्ड रिसर्च और राइटिंग टूल है। ये हमारे ना सिर्फ नोट्स को सिर्फ रीड करता है बल्कि उन्हें समझता भी है, और समझने के बाद ये हमें उनकी समरी भी प्रोवाइड करता है। और समरी प्रोवाइड करने के बाद भी अगर हम चाहें तो हमारे नोट्स में से अलग-अलग इंपॉर्टेंट बुलेट पॉइंट्स को भी इसमें से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत ही एक यूजफुल टूल है। इसको यूज करके हम अपने लिए कंटेंट जनरेशन का भी काम कर सकते हैं। आज इस video में हम देखेंगे किस तरीके से हम notebook LM को यूज करके अपने लिए अलग-अलग तरीके से हेल्प ले सकते हैं, और साथ ही हम ये भी जानेंगे किस तरीके से हम notebook LM को यूज करके अपने सोशल मीडिया के लिए कैराउसल किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। इसलिए प्लीज इस video को एंड तक जरूर देखिएगा, और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलते हैं हम हमारे video की ओर। सबसे पहले हम notebooklm dot google dot com site पर जाएंगे। साइट पर जाकर हम साइन अप करेंगे। मैंने पहले से अपना अकाउंट क्रिएट कर रखा है, इसलिए मैं यहाँ पर ट्राई notebook LM पर क्लिक करूँगा। जैसे मैंने ट्राई बटन पर क्लिक किया तो ये मेरा डायरेक्ट यहाँ पर डायरेक्ट लॉगिन हो चुका है। लॉगिन करने के बाद सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बड़ा सा मैसेज लिखा हुआ आ रहा है, वेलकम टू notebook LM। उसके नीचे आप देखेंगे क्रिएट अ न्यू notebook का यहाँ पर बटन आ रहा है। यहाँ से हम अपने लिए नया notebook क्रिएट कर सकते हैं। और इसके नीचे अगर आप देखोगे तो यहाँ पर मेरी पुरानी notebook यहाँ पर जो मैंने पहले क्रिएट कर रखी है वो आ रहा है यहाँ पर। और अगर उसी के राइट साइड जाएंगे तो यहाँ पर व्यूज़ को चेंज करने का ऑप्शन आता है। यहाँ से हम लिस्ट व्यू कर सकते हैं और यहाँ से हम ग्रिड व्यू कर सकते हैं। और उसी के राइट साइड में देखेंगे यहाँ पर सॉर्ट करने के लिए अलग-अलग ऑप्शंस आते हैं, मोस्ट रिसेंट ऑप्शन, टाइटल और शेयर्ड विद मी। जो जो फाइल हमने दूसरों से शेयर कर रखी होगी या जो हमारे साथ शेयर हो गई होगी उसको हम यहाँ से सॉर्ट कर सकते हैं। अभी हमने मोस्ट रिसेंट वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर रखा है। इसके बाद अगर आप ऊपर देखेंगे तो यहाँ पर एक सेटिंग का यहाँ पर बटन आ रहा है। यहाँ से हम अपने थीम को चेंज कर सकते हैं। यहाँ से अभी मैंने डार्क मोड सेलेक्ट कर रखा है, आप चाहो तो यहाँ पर लाइट मोड भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके ऊपर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आउटपुट लैंग्वेज आ रहा है। यहाँ से हम अपने यहाँ पर notebook LM का लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर अपग्रेड का ऑप्शन आ रहा है, जहाँ से हम अपने लिए notebook LM का पेड प्लान परचेस कर सकते हैं। notebook LM का यहाँ पर पेड प्लान भी अवेलेबल है। अगर आप पेड प्लान लेना चाहते हैं तो आप यहाँ से उसको एक्सेस कर सकते हैं। अब हम एक नया notebook क्रिएट करेंगे। तो नया notebook को क्रिएट करने के लिए हम क्रिएट न्यू बटन पर क्लिक करेंगे। अब जैसे हम उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमको बोल रहा है ऐड सोर्स। इसमें हम अपने पीडीएफ को अपलोड करेंगे। मैंने एक पीडीएफ पहले से क्रिएट करके रख रखा है, मैं उसी को यहाँ पर अपलोड करूँगा। मैंने टाइम मैनेजमेंट टेक्निक से रिलेटेड पीडीएफ को यहाँ पर अपलोड किया है। अब ये पीडीएफ यहाँ पर अपलोड हो चुका है। पीडीएफ अपलोड होने के बाद आप यहाँ पर सबसे लेफ्ट में देख सकते हैं, यहाँ पर एक सोर्स का सेक्शन आ रहा है। सोर्स के सेक्शन में यहाँ पर हमने जितने पीडीएफ अपलोड किए हैं वो दिखाएंगे। अभी यहाँ पर क्योंकि मैंने एक ही पीडीएफ को अपलोड कर रखा है यहाँ पर, इसलिए एक ही पीडीएफ दिखा रहा है और वही पीडीएफ मेरा यहाँ पर सेलेक्ट हो रखा है। अगर और पीडीएफ आपको ऐड करना है तो यहाँ पर ऐड पर क्लिक करके हम नया पीडीएफ ऐड कर सकते हैं। ऐड के बाद आप देखेंगे यहाँ पर डिस्कवर का बटन आ रहा है। यहाँ पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर हम कुछ भी सर्च कर सकते हैं, किसी भी टॉपिक के बारे में कुछ भी क्वेश्चन यहाँ पर सर्च कर सकते हैं।
अब यहाँ पर हम चैट सेक्शन में आ जाते हैं। चैट सेक्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पर जो मैंने पीडीएफ अपलोड करी है उस हिसाब से इसने मेरे को यहाँ पर एक टाइटल क्रिएट करके दे दिया है और उसी का यहाँ पर एक शॉर्ट सा समरी उसने क्रिएट करके दे दिया है। अब अगर हम चाहे तो इसको एज अ नोट हम सेव भी कर सकते हैं या हम कॉपी करके हमारी ड्राइव वगैरह पर कहीं पर भी उसको पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पर ऐड नोट का एक बटन आ रहा है। हम जैसे यहाँ पर ऐड नोट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर राइट साइड में देखना आप यहाँ पर नोट कर, नोट को ऐड करने के लिए यहाँ पर ऑप्शन आ गया है। यहाँ से हम अपने नोट्स को इंसर्ट कर सकते हैं और उसको सेव कर सकते हैं। नोट को इंसर्ट कराने के बाद उसको सोर्स में भी हम कन्वर्ट कर सकते हैं। नोट के बाद आप देखेंगे यहाँ पर ऑडियो ओवरव्यू का एक बटन आ रहा है, जहाँ से हम हमारे पीडीएफ को ऑडियो वर्जन में कन्वर्ट कर सकते हैं और उसको डाउनलोड कर सकते हैं। अभी मैं यहाँ पर ऑडियो ओवरव्यू बटन को क्लिक कर दूंगा तो देखना आप किस तरीके से यहाँ पर जो भी मेरे पीडीएफ में डिस्कस किया जा रहा है उसको ये एक तरह से एक पॉडकास्ट में कन्वर्ट कर देगा। उसको हम इजीली उसको सुन सकते हैं। अब ये कन्वर्ट हो रहा है यहाँ पर, इसलिए थोड़ा टाइम लगेगा। ऑडियो ओवरव्यू के बाद अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर माइंड मैप का ऑप्शन आता है। जैसे हम माइंड मैप बटन पर क्लिक करेंगे तो इस जितना भी यहाँ पर पीडीएफ में डेटा है उसके हिसाब से यहाँ पर एक माइंड मैप क्रिएट हो जाएगा। फिर उस हिसाब से हम इसको ईजिली रीड कर सकते हैं। यहाँ पर माइंड मैप क्रिएट हो चुका है। अब मैं इस वाले माइंड मैप को ओपन करूंगा। इस पीडीएफ के हिसाब से यहाँ पर इसने माइंड मैप क्रिएट करके दे दिया है। सबसे पहला टेक्निक है जो बता रहा है पोमोडोरो टेक्निक। अगर मेरे को उसको सीखना है तो मैं यहाँ पर क्लिक करूँगा, उस हिसाब से यहाँ पर ये मेरे को पूरा डेटा यहाँ पर दिखा देगा और साथ ही ये मेरे को उसका सोर्स भी बताएगा ये किस जगह से इसने कौन सा डेटा पिक किया है। यहाँ पर इसने पूरा डेटा बता दिया है। अब अगर हमको इसके सोर्स के बारे में चेक करना है तो हम इसको जैसे ही होवर करेंगे तो इसका पूरा सोर्स बता देगा। इसको हम जैसे क्लिक करेंगे तो आप लेफ्ट साइड में देखेंगे यहाँ पर सोर्स गाइड भी ओपन हो चुका है। इसको मैं क्लोज कर देता हूँ। तो इस तरीके से हम माइंड मैप को इजीली यूज करके अच्छे से इस किसी भी चीज़ को यहाँ से इस तरीके से याद कर सकते हैं। माइंड मैप के बाद अगर आप राइट साइड में और देखोगे तो यहाँ पर नोट्स वाला सेक्शन आ रहा है। नोट्स वाले सेक्शन में वही सारी चीज़ें वापस आ रही है। ऐड नोट वाला ऑप्शन आ रहा है, study guide, FAQ, briefing docs और टाइमलाइन का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर हम जैसे ही स्टडी गाइड पर क्लिक करेंगे तो ये हमारे लिए एक पीडीएफ के हिसाब से एक स्टडी गाइड प्रिपेयर करके दे देगा। तो अगर आप स्टूडेंट हो या कोई टीचर हो तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। अभी मैं यहाँ पर स्टडी गाइड पर क्लिक कर दूंगा। ये इसने मेरे लिए एक स्टडी गाइड प्रिपेयर करके दे दिया है। तो स्टूडेंट्स इसका बहुत अच्छे तरीके से यूज़ ले सकते हैं, ये उनकी बहुत हेल्प कर सकता है। स्टडी गाइड के नीचे अगर देखेंगे तो यहाँ पर एफएक्यू का ऑप्शन आ रहा है। अब हम यहाँ पर एफएक्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम एफएक्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे ये हमारे कंटेंट के लिए एफएक्यू जनरेट कर देगा। एफएक्यू जनरेट होने के बाद उसको हम इजीली याद कर सकते हैं। तो यहाँ पर सारे एफएक्यू जनरेट हो चुके हैं। हम इस एफएक्यू को कॉपी करके सेव भी कर सकते हैं और या तो हम इसको चाहे तो कन्वर्ट टू सोर्स में भी क्लिक करके यहाँ पर सोर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। अब इसको अगर क्लोज करना है तो हम वापस यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक करेंगे। क्लोज करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर ऑडियो वाले बटन पर क्लिक किया था तो ऑडियो फाइल यहाँ पर जनरेट हो चुकी है। अब अगर आपको सुनना है तो ऑडियो को यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और ये यहाँ से ऑडियो शुरू हो जाएगा।
हम इस ऑडियो फ़ाइल को सेव भी कर सकते हैं और दूसरों के साथ शेयर भी कर सकते हैं। अगर हमको शेयर करना है तो हम इस आइकन पर जैसे क्लिक करेंगे तो इसको यहाँ से हम लिंक को कॉपी करके किसी के साथ भी शेयर कर सकते हैं। अगर हमको इसके प्लेबैक स्पीड को चेंज करना है तो हम इस आइकन पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये हमको अलग अलग स्पीड बता देगा। उस हिसाब से हम इसको सेव भी कर सकते हैं और शेयर भी कर सकते हैं। और अगर आपको डिलीट करना है तो यहाँ पर डिलीट बटन को क्लिक करके ये ऑडियो फ़ाइल डिलीट हो जाएगी। अब मैं इस ऑडियो को डिलीट कर दूँगा। अब आप एफएक्यू के बाद देख सकते हैं यहाँ पर टाइमलाइन का ऑप्शन आ रहा है। ये चीज़ बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है जब अगर हमारे डॉक्यूमेंट में बहुत सारे डेट्स मेंशन हो रखे होते हैं तो ये हमको ईजिली यहाँ पर टाइम के हिसाब से अलग अलग इवेंट्स को ईजिली हमको बता सकता है। अभी मैं स्टूडियो पैनल को यहाँ से क्लोज कर दूँगा। क्लोज करने के बाद हम दोबारा यहाँ पर चैट वाले सेक्शन में आ जाते हैं। अब हम देखेंगे किस तरीके से हम चैट करके अलग अलग क्वेश्चन से हमारे डॉक्यूमेंट के हिसाब से पूछ सकते हैं यहाँ पर। इसने मेरे को अलग अलग क्वेश्चंस नीचे बना के पहले से दे रखे हैं। आप चाहो तो इन्हें भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको खुद का क्वेश्चन पूछना है तो उनको भी यहाँ पर आप टाइप करके पूछ सकते हैं। अभी मैं यहाँ पर फ़र्स्ट क्वेश्चन पूछ लेता हूँ। तो इसने मेरे को यहाँ पर क्वेश्चन के आंसर दे दिए हैं। अब इसको हम नोट्स पर सेव भी कर सकते हैं। अगर हमको आंसर पसंद नहीं आया तो हम इसको यहाँ पर बैड रिस्पॉन्स पर भी क्लिक कर सकते हैं। इस तरीके से आप कोई सा भी क्वेश्चन यहाँ पर पूछ सकते हैं। आंसर के आगे आप देख सकते हैं यहाँ पर वन लिखा हुआ आ रहा है। हम इसको जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये हमको सोर्स बता देगा। हम ये आंसर कहाँ से पिक किया गया है। अब video की शुरुआत में मैंने कहा था, आगे हम देखेंगे किस तरीके से हम पीडीएफ में से अगर कोई टॉपिक हमारे पसंद का है और उसको हम इंस्टाग्राम में पोस्ट करना चाहते हैं तो उसको हम किस तरीके से कैराउसल में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो क्राउसल में कन्वर्ट करने के लिए मैं यहाँ पर ये लाइन लिखूँगा turn this time management techniques into short seven Instagram carousel slides each slide should contain one tip in a catchy one liner अब मैं इसको यहाँ पर एंटर कर दूँगा। अब आप देख सकते हैं इसने मेरे को अलग अलग तरीके से सेवन स्लाइड्स दे दिए हैं और साथ ही इसने मेरे को वन लाइनर्स भी दिए हैं। इसको हम जाके कैनवा में पेस्ट करके अपने हिसाब से बैकग्राउंड इमेज चेंज कर सकते हैं और कैराउसल बना सकते हैं।
तो आई होप आपको video जरूर पसंद आया होगा। अगर video हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज इसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए।